हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ब्रह्मास्त्र बैच के पीडीएफ को पढ़ाना। ये पीडीएफ एकदम रिफाइन रहेगा, यानी कि जो भी टॉपिक यहाँ पर हम लोग कवर अप करेंगे उस टॉपिक को जितना ज़्यादा समराइज हो सकता है with covering all the facts जो एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, तो सब कुछ कवर अप करेंगे, लेकिन बहुत मिनिमम वर्ड्स में उसको कंप्लीट करेंगे। सो आप लोग इस बैच के साथ ज़रूर जुड़िए। वीडियोस एकदम फ्री हैं, उसमें कोई भी आपको पे नहीं करना है। अगर आप चाहें इसका पीडीएफ लेना डेली बेसिस पर, तो उसके लिए आपको मंथली फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पेमेंट करना होगा। उसके बारे में आपको जानकारी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और इस वीडियो के मैसेज सेंटर में भी। उसके अलावा आप व्हाट्सएप या फिर TELEGRAM के थ्रू मुझसे संपर्क करके भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। सो, यहाँ पर जो हमारा ये ब्रह्मास्त्र बैच है, आइए देखते हैं इसमें आज आपको क्या कुछ मिलने वाला है। वीडियो पूरा देखिएगा और बताइएगा कि ये आपको पीडीएफ कैसा लगा। जैसा आप देख रहे हो एग्जैक्टली ऐसा ही एक पीडीएफ आपको डेली बेसिस पर प्रोवाइड किया जाएगा और इस पर बेस्ड 25 MCQ आपको TELEGRAM चैनल पर हमारे कंडक्ट कराए जाएँगे, ताकि आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाएँ कि आप एग्जैक्टली कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं पढ़ने के बाद। सो, आज का जो हमारा टॉपिक्स रहेंगे वो क्या है, ज्योग्राफी की जब हम बात करेंगे तो इसमें ग्लोब के बारे में देखेंगे, भारत के भूगोल के बारे में कुछ सामान्य जो परिचय जो एग्जामिनेशन में पूछा जाता है वो कवर अप करेंगे। इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो गुप्त काल के बारे में कुछ पढ़ेंगे। इसके अलावा महामना पंडित मदन मोहन मालवीय के बारे में पढ़ेंगे। भारतीय राजव्यवस्था की बात करें तो लोकपाल के बारे में जानेंगे क्योंकि ये न्यूज़ में रहा है। इसके अलावा मूल अधिकारों से संबंधित जो आर्टिकल्स हैं उनको देखेंगे। कुछ यहाँ पर करंट अफेयर्स के टॉपिक देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज्वलंत मुद्दे रहे हैं और उनसे क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में ज़रूर मिलेगा, जैसे कि चुनावी बॉन्ड हो गया, सार्वजनिक संपत्ति की क्षति की रोकथाम कानून की समीक्षा हो गई, भारत का बाईसवां विधि आयोग हो गया, रायसीना डायलॉग हो गया और आदि महोत्सव 2024। इसके अलावा वो ऑर्गेनाइजेशन जो न्यूज़ में रहे हैं जिसमें आपका ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन है, इसके अलावा ट्राईफेड है। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। सो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं ग्लोब की। आपने ग्लोब देखा होगा, कई जगह आप स्कूल कॉलेजेस में कहीं गए होंगे तो वहाँ पर हमेशा ग्लोब रखा हुआ होता है। आपने देखा होगा थोड़ा सा वो टिल्टेड होता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से होता है ग्लोब। अब यहाँ पर दो तरीके की रेखाओं के बारे में बात करेंगे हम, अक्षांश रेखाएँ और देशांतर रेखाएँ। अक्षांश का मतलब होता है इंग्लिश में अगर हम बात करें तो लैटिट्यूड। अच्छा, इस पीडीएफ को आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पर एक वीडियो और अपलोड किया जाएगा सेम टॉपिक्स को लेके इन इंग्लिश वर्जन, ठीक है। सो अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो आप इसको वीडियो को देखिए, अगर इंग्लिश मीडियम के हैं दूसरा वीडियो जो अपलोड किया जाएगा उसको देख सकते हैं। सो लैटिट्यूड्स की बात कर रहे हैं, जो अर्थ की क्रस्ट है, जो भूपृष्ठ है, यहाँ पर विषुवत रेखा से उत्तर की बात करें, विषुवत रेखा का मतलब क्या है? जो अर्थ के बीचों बीच लाइन है, मतलब अर्थ को दो पार्ट में इक्वल पार्ट्स में, बराबर भागों में डिवाइड कर रही है, इसको बोला जाता है जीरो डिग्री लैटिट्यूड। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि ये जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, इसके उत्तर में या फिर उसके दक्षिण में किसी भी बिंदु की पृथ्वी के केंद्र से मापी गई जो कोणीय दूरी है, सपोज यहाँ पर ये बिंदु है, यहाँ से जो कोणीय डिस्टेंस आएगी, इस एंगुलर डिस्टेंस को क्या बोला जाता है? अक्षांश बोला जाता है। ठीक है, अब अक्षांश रेखाएँ यानी कि लैटिट्यूड्स, ये वो काल्पनिक रेखाएँ होती हैं जो पृथ्वी के चारों ओर पूर्व से पश्चिम दिशा में विषुवत रेखा के समानांतर खींची जाती हैं। अब एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चन आता है तो कैसे आएगा? एग्जामिनेशन में डेफिनेशन नहीं पूछेंगे, बट डेफिनेशन के अंदर से आपसे ये पूछा जाएगा कि ये जो लैटिट्यूड्स होते हैं क्या ये पैरेलल होते हैं एक दूसरे के, या फिर आपसे ये पूछा ये पूछा जा सकता है कि लैटिट्यूड्स जो हैं वो कहाँ पर जाकर मिलते हैं या वो मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। तो आपको याद रखना है कि कभी भी दो पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस का मतलब ही है ये कभी भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, एक दूसरे को नहीं काटेंगी, हमेशा एक पर्टिकुलर डिस्टेंस जो है वो मेंटेन करते हुए ही रहेंगी। तो लैटिट्यूड्स जो होते हैं वो पैरेलल होते हैं। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अक्षांशों को अंशों, मिनटों और सेकंडों में दर्शाया जाता है। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली जो जीरो डिग्री अक्षांश है उसी को भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा या फिर इक्वेटर कहा जाता है। इसके बाद आगे बात करते हैं अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या के बारे में। अगर हम ये देखें, ये पृथ्वी है हमारी और ये हमारी जीरो डिग्री लैटिट्यूड पास हो रही है, यानी कि इक्वेटर वाली लाइन, सो इसके नॉर्थ में और इसके साउथ में दोनों ही तरफ 89 नंबर की जो मतलब 89 जो अलग-अलग लैटिट्यूड है ये यहाँ पर पास हो रही होंगी। ठीक है, सो अगर सब जोड़ दें हम तो 89 ये एक आपका जीरो डिग्री वाला और 89 नीचे साउथ में, सो इन टोटल कितना हो गया ये 179। तो 179 टोटल लैटिट्यूड्स होते हैं। कोई भी कंफ्यूजन में मत रहिएगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। टोटल नंबर जो है लैटिट्यूड्स का वो कितना है 179। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और है कि किन्हीं दो समानांतर अक्षांश रेखाओं या फिर लैटिट्यूड्स के बीच की जो दूरी होती है वो लगभग 111 किलोमीटर होती है। जो आप ये देख रहे हो ये जो डिस्टेंस है ये 111 किलोमीटर के आसपास रहती है। इसके बाद ये तो बात हो गई सारी हमारी लेटीट्यूड या फिर अक्षांश रेखाओं के बारे में। आगे हम बात करेंगे देशांतर रेखाएँ। जो आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर ये वाला इमेज, इसमें आप देख रहे हो कि यहाँ पर नॉर्थ पोल से लाइन एक आ रही है और वो लाइन नीचे साउथ पोल की तरफ जा रही है। ठीक है, तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाने वाली ये जो इमेजिनरी लाइन्स हैं या फिर जो खड़ी रेखाएँ हैं, इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है देशांतर रेखाएँ या फिर लॉन्गिट्यूड।
अब यहाँ पर क्या कुछ इंपॉर्टेंट है उसको देखिए। पहली बात, चाहे हम अक्षांश रेखाओं की बात करें या फिर देशांतर रेखाओं की, दोनों ही काल्पनिक रेखाएँ हैं, इमेजिनरी लाइंस है। एग्जैक्टली अर्थ पे ये एग्जिस्ट नहीं करते हैं, बट किसी भी पर्टिकुलर चीज़ की जो लोकेशन है उसको फाइंड आउट करने के लिए ये कंसेप्ट जनरेट करा गया लेटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स का। सो प्रधान याम्योत्तर यानी कि प्राइम मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन के पूर्व और पश्चिम में उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को देशांतर बोला जाता है। अब बात यह आती है कि भाई ये प्रधान याम्योत्तर या फिर प्राइम मेरिडियन ये कौन सी लाइन है? तो जैसे अभी हमने देखा था कि इक्वेटर ये अर्थ को दो अलग-अलग भागों में, बराबर भागों में डिवाइड कर रही है और बिल्कुल सेंटर से पास हो रही है। सो ये जो प्राइम मेरिडियन है ये ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है। यहाँ पर ये ज़ीरो डिग्री लेटिट्यूड था और ये ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है। अब ये कहाँ से पास हो रही है प्राइम मेरिडियन? ये ग्रीनविच लंदन में एक जगह है, वहाँ से पास हो रही है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। देशांतर रेखाएँ कभी भी समानांतर नहीं होती हैं। ये जो आप अपनी स्क्रीन पे इमेज देख रहे हो इसमें एकदम क्लियरली है विजिबल कि यहाँ पर ये डिस्टेंस बहुत कम है। जब हम इक्वेटर की बात करेंगे तो इक्वेटर पर ये मैक्सिमम डिस्टेंस के साथ में होती हैं दो लॉन्गिट्यूड, और जैसे जैसे ये इक्वेटर से या फिर विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा से ये मूव ऑन करेगी, रेखा पोल की तरफ जाएगी, तो धीरे धीरे दो रेखाओं की, मतलब दो लॉन्गिट्यूड्स के बीच की जो दूरी होगी वो क्या होगी, डिक्रीज होगी। सो एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है कि स्टेटमेंट वाइज भी आ सकता है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये जो लॉन्गिट्यूड्स होते हैं, देशांतर रेखाएं होती हैं, ये भूमध्य रेखा से जब उत्तरी ध्रुव या फिर दक्षिणी ध्रुव की ओर जाती हैं तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की जो दूरी है वो बढ़ती जाती है या फिर वो कम होती जाती है। इनकरेक्ट और करेक्ट दोनों तरीके की स्टेटमेंट आपको वहाँ पर मिल सकते हैं देखने को। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, देशांतर रेखाएँ कभी भी समानांतर नहीं होती हैं और जैसे जैसे विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ ये मूव ऑन करेंगी, आगे बढ़ेंगी, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा कम होती चली जाएगी। चलो, जैसा आप यहाँ पर ये देख रहे हो, ये लिखा है कि ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी जो है वो बढ़ती चली जाएगी। मतलब ध्रुवों से आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आएँगे विषुवत रेखा पर, तो ये जो दो देशांतर हैं इनके बीच की दूरी मैक्सिमम होगी और यहाँ पर जाकर पोल पे ये मिल जाएँगी। ठीक है, अच्छा, विषुवत रेखा पर देशांतर रेखाओं के बीच जो है अधिकतम 111.33 किलोमीटर की दूरी रहती है। मतलब दो जो देशांतर रेखाएँ हैं इनके बीच की दूरी विषुवत रेखा पर तैंतीस किलोमीटर रहती है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद बात करते हैं उत्तरी ध्रुव या फिर सॉरी उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध की। अगर हम बात करें विषुवत रेखा की तो ये आपको अब पता ही चल गया कि विषुवत रेखा ये सेंटर से पास हो रही है, अर्थ को दो अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर रही है। जो जो ऊपर वाला पार्ट है आपका नदर्न हेमीस्फेयर या फिर उत्तरी गोलार्ध कहलाएगा और नीचे वाला आपका सदर्न हेमीस्फेयर या फिर दक्षिणी गोलार्ध कहलाएगा। बस यही इसके बारे में थोड़ी सी बात है। अच्छा, भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित जो अक्षांश रेखाएं हैं इनको उत्तरी अक्षांश रेखाएं बोला जाएगा और जो दक्षिण में स्थित रेखाएं हैं, जो अक्षांश रेखाएं हैं, उनको दक्षिणी अक्षांश रेखाएं कहा जाता है, जैसा ये आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसके बाद निम्न अक्षांश या फिर ज़ीरो डिग्री से जब उच्च अक्षांश यानी कि नब्बे डिग्री उसकी तरफ जाएंगे तब दिन और रात की अवधि में अंतर आता जाता है। आपने नॉर्वे के बारे में सुना होगा, नॉर्वे में छः महीने के आसपास जो है वहाँ पे दिन रहता है और लगातार छः महीने वहाँ पर रात रहती है। रीज़न बीइंग कि वहाँ पर सूरज कभी डूबता ही नहीं है, मतलब कभी डूबता नहीं है, छः महीने तक डूबता नहीं है और जब डूब जाता है तो वापस आने में उसको बहुत टाइम लगता है। सो जैसे जैसे निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश पर जाएंगे तब दिन और रात की अवधि में डिफरेंस आता चला जाएगा। उत्तरी गोलार्ध में अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन और रात की अवधि पर पड़ता है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रधान याम्योत्तर यानी कि प्राइम मेरिडियन की। सो भूपृष्ठ पर उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा या फिर इमेजिनरी लाइन है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में डिवाइड कर रही है, इसी को प्रधान याम्योत्तर रेखा कहा जाता है। ये जैसा आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पे, ठीक है। और ये जो रेखा है ये लंदन के ग्रीनविच शहर से गुजरती है। आगे बात करते हैं, अब ये हमारा ग्लोब वाला टॉपिक जो था इसमें हमने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड्स और जो प्राइम मेरिडियन है इसके बारे में देख लिया। यहाँ पर आगे हम बात करेंगे भारत का भूगोल, एक सामान्य परिचय। सबसे पहले इंडिया की लोकेशन की बात करें, दुनिया में या फिर हम कहें तो ग्लोब की बात कर लेते हैं। ग्लोब में अगर हम देखें तो हिंदुस्तान हमारा कहाँ पर है? हिंदुस्तान कुछ यहाँ पर है, ठीक है। यानी कि हम यहाँ पर कहाँ पर हैं? जो उत्तरी गोलार्ध है या फिर नदर्न हेमिस्फीयर है, यहाँ पर मौजूद हैं। और जब हम लॉन्गिट्यूड की टर्म्स में बात करेंगे तब हम प्रधान याम्योत्तर के किधर साइड में है? पूर्व की साइड में है, ईस्ट की साइड में है, तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है, क्योंकि प्रधान याम्योत्तर भी अर्थ को दो हेमिस्फीयर में डिवाइड कर रहा है। एक है आपका जो पूर्वी गोलार्ध है और दूसरा है आपका पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। सो इंडिया कहाँ पर है आपका? उत्तरी गोलार्ध में। जब हम बात कर रहे हैं किसके टर्म्स में, आपका लैटिट्यूड्स की। जब लॉन्गिट्यूड्स के टर्म्स में बात करेंगे तब हम देखेंगे तो भारत की लोकेशन क्या है, वो है आपका पूर्वी गोलार्ध। सो एशिया महाद्वीप में स्थित एक दक्षिण एशियाई देश है हिंदुस्तान, जो हिंद महासागर के उत्तर में लोकेटेड है। अब ये जो पूरी लाइन है इसका मतलब क्या है, जैसे अगर आप इंडिया को देखोगे, इंडिया की लोकेशन ग्लोब में देखो या फिर मैप में देखो या फिर कहीं आप किसी इमेज के थ्रू इंडिया को देखना सर्च करोगे, तो यहाँ पर ये अगर हमारा हिंदुस्तान है तो नीचे यहाँ पर क्या है, हिंद महासागर फैला हुआ है। तो हिंद महासागर के उत्तर में इंडिया लोकेटेड है। India is a South Asian country. अक्षांशीय विस्तार के दृष्टिकोण से भारत उत्तरी गोलार्ध में और देशांतरीय विस्तार की दृष्टि से ये कहाँ पर है आपका पूर्वी गोलार्ध में। अनियमित चतुष्कोणीय आकृति है। इसका मतलब क्या है, अगर आप इंडिया का एक बार देख लो तो आपको समझ में आएगा। इंडिया का मैप कुछ इस तरीके से है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। यहाँ पर अगर सारे पॉइंट मिलाएं तो एक चतुष्कोण या फिर क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, लेकिन ये अनियमित है, यानी कि कटा फटा इस तरीके से है, ठीक है। तो ये आकृति कैसी है हमारी, अनियमित चतुष्कोणीय। आगे बात करें क्षेत्रफल और जनसंख्या के आधार पर हिंदुस्तान दुनिया में कौन से स्थान पर है, तो क्षेत्रफल के आधार पर अगर हम बात करें तो सबसे पहली कंट्री कौन सी है, रशिया। सेकंड नंबर पर आती है कनाडा, थर्ड नंबर पर आती है आपकी यूएसए, फोर्थ नंबर पर आती है आपको चाइना, उसके बाद ब्राज़ील, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद इंडिया। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर याद रखना, क्योंकि ये जब पीडीएफ शेयर किया गया था ग्रुप में, पेड ग्रुप में, तो वहाँ पे एक मेंबर ने बोला था कि भैया ये जो चीन है ये थर्ड प्लेस पर आना चाहिए और यूएसए जो है ये फोर्थ प्लेस पर आना चाहिए। सो ये यहाँ पर जो आप देख रहे हो, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूएसए के कंप्लीट लैंड की, इसके अंदर आइलैंड भी इसके शामिल हैं, उनको भी इंक्लूड किया गया है। सो इन टोटल जो एरिया है वो इंक्लूड करा गया है संयुक्त राज्य अमेरिका का, ऐसा नहीं है कि उसके आइलैंड को छोड़ दिया गया है। इसी वजह से ये कहाँ पर आता है आपका थर्ड प्लेस पर। इसके बाद भारत आ गया आपका सातवें पायदान पर, यानी कि सेवेंथ प्लेस पर इंडिया है इन टर्म्स ऑफ एरिया, कि दुनिया में कितने एरिया में हिंदुस्तान फैला है, तो इंडिया जो है आपका सातवें प्लेस पर आता है। इसके बाद अर्जेंटीना, फिर कजाकिस्तान और अल्जीरिया। सो ये टॉप टेन कंट्रीज़ आपको एज इट इज़ याद होनी चाहिए। सबसे बड़ा देश कौन सा है, रशिया, उसके बाद कनाडा, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका। अगर देखो आपको यहाँ पर ये चीज़ याद है रशिया के बारे में कि भैया रशिया जो है सबसे बड़ा है, ठीक है। अब जैसे ही अगर आप देखोगे कनाडा, तो मैप में अपने आप आपको क्लियर हो जाएगा कि भैया कनाडा तो बहुत बड़ा है, लेकिन रशिया से ये छोटा है। कनाडा के बिल्कुल नीचे आपको दिख जाएगा यूएसए, और यूएसए के पीछे पीछे लगा हुआ है चाइना। पीछे पीछे लगा है क्या मतलब क्या है, चाइना हमेशा कम्पीट किससे कर रहा है, लगातार यूएसए से, ताकि यूएसए को वो ओवरकम कर पाए। तो ये तो आपको यहाँ पर ऐसे ही याद हो जाएगा। जब हम सातवें पायदान के बारे में हमने याद रख लिया कि इंडिया जो है सेवेंथ प्लेस पर है, तो इंडिया से ऊपर कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं, तो ए बी सी ये तीन कंट्रीज़ हैं। इसमें ऑस्ट्रेलिया है, ब्राज़ील है और चाइना है। तो इस तरीके से आप टॉप सेवन कंट्रीज़ को यहाँ पर याद रख सकते हो। उसके बाद अर्जेंटीना, कजाकिस्तान और अल्जीरिया ये कंट्रीज़ हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं कि इंडिया का इन टोटल क्षेत्रफल है कितना। सो बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर ये इंडिया का टोटल लैंड है। दुनिया के पूरा जो क्षेत्रफल है उसका 2.4 प्रतिशत हिंदुस्तान एक्वायर करता है। अब इंडिया का जो ये क्षेत्रफल हमने लिया है, इसमें पाकिस्तान और चाइना दोनों का जो कब्जाया हुआ एरिया है, दोनों देशों ने जो हिंदुस्तान का एरिया कब्जा रखा है उसको भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में। भारत के मुख्य भूमि का विस्तार उत्तर से दक्षिण तक बत्तीस चौदह यानी कि तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है, जब हम बात कर रहे हैं नॉर्थ से साउथ की, इंडिया के एक्सटेंशन की। वहीं हम बात करें पूर्व से पश्चिम की तो ईस्ट से वेस्ट ये कितना है आपका उनतीस तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। सो ये दोनों ही चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी चाहिए। आगे बात करते हैं जनसंख्या के आधार पर। तो जनसंख्या के आधार पर हिंदुस्तान दूसरे पायदान पर है, चाइना के बाद इंडिया आता है। अब ये जो आप डेटा देख रहे हो ये 2011 का जो सेंसस था उसके अकॉर्डिंग है। नया सेंसस अभी आया नहीं है, नया सेंसस अभी हुआ नहीं है, तो इसलिए अभी तक यही हम मान के चलेंगे। अगर एग्जामिनेशन में आपसे ये पूछा जाए कि वर्तमान स्थिति क्या है, तब आप क्या लगाएंगे? तब आप लगाएंगे कि इंडिया जो है पॉपुलेशन में नंबर वन पर है, उसके बाद चाइना है, ठीक है। बट अगर वो आपसे पूछता है कि 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग क्या है, तब आप याद रखिएगा आपको हमेशा इंडिया को सेकंड प्लेस पर ही रखना है in terms of population. So यहाँ पर बात हो गई चाइना की, यहाँ पर बात हो गई इंडिया की। इसके बाद थर्ड प्लेस पर आता है आपका यूएसए पॉपुलेशन के मामले में। इसके बाद आता है Indonesia, then Pakistan, then Nigeria, then Brazil, उसके बाद बांग्लादेश। तो ये सारे देश हैं। उसके बाद आपका रशिया, उसके बाद मैक्सिको, ठीक है। सो ये दुनिया के वो दस देश हैं जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रखते हैं। इसमें China, Hindustan, USA, Indonesia, Pakistan, Nigeria, Brazil, Bangladesh, रूस और मैक्सिको हैं। आगे बढ़ते हैं। भारत में संपूर्ण विश्व की तकरीबन 17.5 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो रहती है, निवास करती है, और ये 2011 की जो जनगणना है उसके अंतिम आंकड़ों के अनुसार है। इसके बाद राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें, हिंदुस्तान में आज की डेट में 28 स्टेट्स हैं, 28 राज्य हैं और 8 जो हैं वो यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। सो ये कब का मतलब इसको चाहे तो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि 26 जनवरी 2020 के बाद से ये सिचुएशन बनी है। इससे पहले तक सिचुएशन अलग थी, नंबर ऑफ स्टेट्स भी अलग थे और जो यूनियन टेरिटरीज थी वो भी अलग थी। एकदम जो रिसेंट यूनियन टेरिटरी बनी है वो दादर नागर हवेली और दमन और दीव, इनको आपस में जोड़ दिया गया और उसके बाद एक यूनियन टेरिटरी बनाई गई, दादर और नागर हवेली और दमन और दीव, ठीक है। ये अब जो है एक सम्मिलित यूनियन टेरिटरी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं राज्य और राजधानी।
थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कभी-कभी पूछ लेते हैं, स्टेटमेंट वाइज आपसे पूछा जा सकता है। आंध्र प्रदेश की राजधानी जो मैं बता रहा हूँ उसको ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। मतलब कहीं चाहें तो आप नोट डाउन भी कर लीजिएगा, जिसके अंदर से मुझे लगता है कि क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सो आंध्र प्रदेश की कौन सी है आपकी? अमरावती, ये इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स यानी कि जो पूर्वोत्तर राज्य हैं जिसमें अरुणाचल प्रदेश है, आपका त्रिपुरा है, मणिपुर है, मिजोरम है, मेघालय है, असम है, ये सारे स्टेट्स और इनकी capital, this is also important. So Arunachal Pradesh की बात करें तो ईटानगर यहाँ की है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। असम की बात करें दिसपुर है। बिहार तो खैर मुझे लगता है कि शायद ही आप में से कोई ऐसा हो जिसको ना पता हो कि पटना है। छत्तीसगढ़ भी याद रखिएगा, रायपुर है। गोवा की पणजी है। गुजरात की बात करें गांधीनगर है, this is also important. Haryana की बात करें चंडीगढ़ है। हिमाचल प्रदेश की जो कैपिटल है वो क्या है आपकी? शिमला। आगे झारखंड की बात करें तो झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची, ठीक है। इसके बाद कर्नाटक की बात करें बेंगलोर, केरल की बात करें तिरुवनंतपुरम, वहीं मध्य प्रदेश की भोपाल है, महाराष्ट्र की मुंबई है, Manipur this is important, Meghalaya important, तो मणिपुर की कौन सी है आपकी? इम्फाल, मेघालय की है शिलोंग। मिजोरम की बात करें आइजोल है, नागालैंड की बात करें कोहिमा, इन सबको याद रखिएगा, this is this all is important. इसके बाद उड़ीसा की बात करें भुवनेश्वर है और पंजाब की बात करें तो चंडीगढ़ है। आगे बात करें राजस्थान की तो जयपुर है, सिक्किम दिस इज़ इम्पॉर्टेंट, याद रखिएगा गैंगटॉक है। इसके अलावा तमिलनाडु की Chennai, Telangana this is also important, Hyderabad है, त्रिपुरा याद रखिएगा अगरतला है, उत्तराखंड की देहरादून, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, पश्चिम बंगाल की कोलकाता। सो ये वो 28 राज्य हैं और उनकी कैपिटल है। इसके बाद बात करें यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों की। सो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की बात करें तो इसकी कौन सी आपकी? पोर्ट ब्लेयर। वहीं चंडीगढ़ की बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? चंडीगढ़ ही है। दादर और नागर हवेली और दमन और दीव की बात करें तो दमन इज़ द कैपिटल. वहीं राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि हम एनसीआर की बात कर रहे हैं तो उसकी कैपिटल क्या है आपकी? दिल्ली ही कैपिटल है। जम्मू और कश्मीर की बात करें तो यहाँ पर याद याद रखना है कि श्रीनगर ये आपका ग्रीष्मकालीन यानी कि जब आ, समर सीज़न होता है उसमें ये होती है, और जब विंटर सीज़न होता है तब जम्मू जो है वो कैपिटल हो जाती है जम्मू कश्मीर की। लद्दाख की बात करें तो लेह है, लक्षद्वीप की कवारत्ती है, वहीं पुदुचेरी जो है इसकी कैपिटल क्या है? पुदुचेरी। सो ये सारी बात हो गई आपकी किसके बारे में कि कौन कौन से स्टेट्स हैं, कौन कौन सी यूनियन टेरिटरी हैं और उनकी जो कैपिटल है वो कौन कौन सी है। आगे बात करते हैं भारत का जो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है उसके बारे में। भारत पूर्णतः उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये अभी हमने देखा था कि इक्वेटर जो ज़ीरो डिग्री से पास हो रहा है तो इंडिया यहाँ पर एग्जिस्ट करता है, यानी कि नदर्न हेमिस्फीयर में।
संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार 6.45 डिग्री उत्तरी अक्षांश से सैंतीस दशमलव छः डिग्री उत्तरी अक्षांश, यानी कि जो ये लेटीट्यूड है छः दशमलव चार पाँच का, यहाँ से इंडिया स्टार्ट हो रहा है और सैंतीस दशमलव छः डिग्री लेटीट्यूड तक इंडिया जो है पूरा एक्सटेंड करता है। ठीक है, इसकी मुख्य भूमि, ये तो हमने बात करी संपूर्ण भारत का, यानी कि हमने जो स्टार्ट करा वो अंडमान निकोबार के लेटीट्यूड से कि कौन से लेटीट्यूड पे वो लाई कर रहा है, छः दशमलव चार पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश, वहाँ से हम ऊपर चढ़े और टॉप पर जहाँ पर इंडिया ख़त्म होता है जम्मू कश्मीर में, ठीक है, तो वहाँ तक। तो ये तो बात हो गई जिसमें हमने आइलैंड को भी इंक्लूड करा। अगर हम मेन लैंड की बात करें, यानी कि हम कन्याकुमारी की बात करें जहाँ से इंडिया इसकी स्टार्टिंग है, तो वो आठ दशमलव चार डिग्री उत्तरी अक्षांश से स्टार्ट होता है और सैंतीस दशमलव छः डिग्री उत्तरी अक्षांश पर ख़त्म होता है। जबकि लॉन्गिट्यूड की बात करें, यानी कि इस तरीके से कहाँ तक फैला हुआ है दो लॉन्गिट्यूड्स के बीच में, तो अड़सठ दशमलव सात डिग्री पूर्वी देशांतर से इंडिया स्टार्ट होता है और सत्तानवे दशमलव पच्चीस डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच में इंडिया फैला हुआ है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के विस्तार की बात करें तो वो आपका तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांशों के बीच में पाया जाता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। और हिंदुस्तान की बात करें तो हिंदुस्तान उसी के बीच में है। तो हिंदुस्तान का विस्तार जो है उष्ण और उपोष्ण दोनों कटिबंधों में है। क्यों? क्योंकि जब आप देखते हो इंडिया का जो कौन-कौन से उसमें जो लेटीट्यूड्स है उसके बीच में इंडिया लाई कर रहा है, तो अभी आपने देखा है कि जो सैंतीस दशमलव छः डिग्री का जो लेटीट्यूड है वहाँ तक इंडिया फैला हुआ है। और कहाँ से स्टार्ट हुआ है, अगर हम मेन लैंड की बात करें तो आठ दशमलव चार डिग्री से। अब जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है इसका विस्तार कहाँ तक है, तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश। तो यहाँ पर जब ये जो लेटीट्यूड है तेईस दशमलव पाँच डिग्री का, इसके बाद भी तो इंडिया का एक्सटेंशन है, तो इंडिया जो है आपका उष्ण और उपोष्ण दोनों ही कटिबंध में फैला हुआ है। चलो आगे देखते हैं, भारत और कर्क रेखा के बारे में बात करते हैं। विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या बोला जाता है, कर्क रेखा। अच्छा, यहाँ पर ये भी एक बार देख लो आप, ये आपका ज़ीरो डिग्री लेटीट्यूड है। यहाँ पर जो एक लाइन जा रही है जो कि तेईस दशमलव पाँच डिग्री, ठीक है, तो इसको बोला जाता है लाइन ऑफ कैंसर या फिर कर्क रेखा, लाइन ऑफ कैंसर। और यहाँ पर जो रेखा पास हो रही है इसको बोला जाता है लाइन ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है, या फिर मकर रेखा। तो यहाँ पर ये कर्क रेखा है, ये मकर रेखा है। भारत जो है वो मतलब कर्क रेखा की अगर हम बात करें तो भारत के लगभग बीच से होकर ये गुजरती है, कौन सी लाइन, तेईस दशमलव पाँच डिग्री। अच्छा, यूपीपीएससी आयोग का एक बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है कि कौन-कौन सा स्टेट है जो कि कर्क रेखा पर लाई कर रहा है या फिर कर्क रेखा वहाँ से पास ऑन हो रही है। सो इसमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये आठ वो राज्य हैं जो कर्क रेखा पर पड़ते हैं। तो कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है और ये आपको याद रखना है यहाँ पर गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। चलो अब आगे चलते हैं। सूर्य के उत्तरायण या फिर भूमध्य रेखा के उत्तर की अगर हम बात करें तो होने के बाद से ही उत्तरी गोलार्ध में दिनों की जो अवधि है वो बढ़ती चली जाती है। ठीक है, वहीं 21 जून इसको सूर्य उत्तरायण स्थिति का सर्वोच्च बिंदु पर होता है। 21 जून को सूर्य जो होता है कहाँ पर होता है? सर्वोच्च बिंदु पर होता है। 21 जून को एक दिवस भी मनाया जाता है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कौन सा दिवस है वो। जून माह में कर्क रेखा के उत्तर जाने पर दिनों की जो अवधि होती है वो बढ़ने लगती है। वहीं माही नदी की बात करें तो ये कर्क रेखा को दो बार पार करती है, फिर दो बार काटती है। अच्छा, कर्क रेखा की ही अगर हम बात करें तो कौन-कौन से देशों से होकर ये गुजरती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ज़रूर इसको याद रखिएगा। पहला देश है आपका अल्जीरिया, दूसरा है आपका नाइजर, तीसरा है आपका Libya. So Algeria, Niger, Libya, उसके बाद मिस्र। मिस्र में एक झील है जिसको नासेर झील बोला जाता है, उसका नाम है नासेर झील। यहाँ से लाइन ऑफ कैंसर पास होती है। आपसे एग्जामिनेशन में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी झील से कर्क रेखा गुजरती है, तो आपको नासेर झील याद रखना है। आपको ये याद रखना है कि ये मिस्र की है। सो अल्जीरिया, नाइजर, लीबिया, मिस्र, ये चार देश यहाँ पर हो गए। इसके बाद सऊदी अरब की बात करें तो मक्का, यहाँ से ये पास होती है कर्क रेखा रियाद से। इसके अलावा संयुक्त अरब अमीरात की बात करें, अबू धाबी, यहाँ से भी कर्क रेखा पास होती है। ओमान की बात करें, मस्कट से पास होती है। ये इन पर्टिकुलर देशों के वो शहर हैं जहाँ से कर्क रेखा पास हो रही है। ठीक है, सो अल्जीरिया, नाइजर, लीबिया, मिस्र, इसके अलावा सऊदी अरब, उसके अलावा आपका संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, फिर हिंदुस्तान। ओमान में मस्कट। भारत की बात करें तो भारत में अभी हमने आठ राज्य देखे जहां से पास हो रही है। इसके अलावा बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश में चटगांव और ढाका से ये पास होती है। फिर आता है आपका म्यांमार, फिर आता है चाइना, फिर आता है आपका ताइवान, मैक्सिको, बहामास और पश्चिमी सहारा। ठीक है, सो जब हम बात करते हैं चाइना की तो चाइना में यूनान जो यहाँ का प्रांत है चाइना का, वहाँ से पास होती है। हुजिंग द्वीप या फिर हुचिंग द्वीप की बात करें, ये ताइवान का है जहाँ से लाइन ऑफ कैंसर पास हो रही है। बहामास की बात करें, एक्जुमा आइलैंड और जो लॉन्ग आइलैंड है यहाँ से ये पास हो रही है। वेस्टर्न सहारा की बात करें तो मोरक्को और जो सहरावी अरब लोकतांत्रिक गणराज्य द्वारा इस पर दावा किया जाता है वेस्टर्न सहारा पर, तो यहाँ से भी ये पास होती है। इसके अलावा आपका जो मॉरिटानिया है यहाँ से भी ये लाइन पास होती है, लाइन ऑफ कैंसर, और जो माली है यहाँ से भी लाइन ऑफ कैंसर पास होती है। ठीक है, सो ये वो सत्रह देश हैं जहाँ से लाइन ऑफ कैंसर पास होती है।
इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कर्क रेखा निम्नलिखित महासागरों और सागरों से होकर गुजरती है। अब ये कौन-कौन से वाटर बॉडीज़ हैं, इसमें आपका रेड सी है, लाल सागर, यहाँ से पास होती है, हिंद महासागर से, ताइवान जल डमरू मध्य या फिर ताइवान स्ट्रेट यहाँ से पास होती है, प्रशांत महासागर, फिलीपींस सागर, कैलिफोर्निया की खाड़ी और मेक्सिको की खाड़ी। सो इन सात वाटर बॉडीज से लाइन ऑफ कैंसर पास होती है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसको ज़रूर याद रखना बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब जो हमारा दूसरा सब्जेक्ट है इंडियन हिस्ट्री का, उसकी तरफ। यहाँ पर हम गुप्त और गुप्तोत्तर युग के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करें शासनकाल की अवधि, यानी कि गुप्त शासकों ने कब से कब तक शासन किया, तो ये 275 से 550 ईस्वी के लगभग इन्होंने रूल किया था। जो संस्थापक हैं इनका नाम था महाराज श्रीगुप्त। ये जो पूरा पीडीएफ जो आप देख रहे हो ये एकदम समराइज्ड वर्जन है और मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा कुछ और कम किया जा सकता है। अगर कोई ऐसा कुछ होगा तो ज़रूर मैं और कोशिश करूंगा इसमें, लेकिन कोई भी चीज़ छूटे ना एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सो चंद्रगुप्त प्रथम की बात करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ के शासक रहे थे इस वंश के। 1319 से लेकर 1335 ईस्वी तक इन्होंने रूल किया। चंद्रगुप्त ये गुप्त राजा घटोत्कच इनके पुत्र थे और राजवंश के संस्थापक श्रीगुप्त के ये पोते थे। उपाधि इन्होंने एक ली थी, वो थी आपकी Maharaja Dhiraj. That is very important, याद रखना है। चंद्रगुप्त प्रथम की जो उपाधि थी महाराजा धीराज थी। यह गुप्त संवत जिसको स्टार्ट किया था इन्होंने 319 ईस्वी में, उसके प्रवर्तक रहे थे। सो इनके बारे में ये दो पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है कि एक तो इन्होंने उपाधि ली महाराजा धीराज की, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि 319 ईस्वी में इन्होंने स्टार्ट किया था गुप्त संवत। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूलर हैं आपके समुद्रगुप्त। इन्हें जो है भारतीय नेपोलियन बोला जाता है। किसने बोला ये? तो ये बोला एक हिस्टोरियन है विंसेंट स्मिथ, इन्होंने बोला, और इनकी एक बुक है अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया, उसमें ये चीज़ बोली गई है। इसके बाद बात करें इनके जो शासनकाल है उसके बारे में, पता कहाँ से चलता है। सो अशोक स्तंभ अभिलेख ये इलाहाबाद में लोकेटेड है। इस पर हरिषेण ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन इनके बारे में किया, जिसको हम क्या किस नाम से जानते हैं, प्रयाग प्रशस्ति। सो आपको ये याद रखना है कि अशोक स्तंभ लेख या फिर प्रयाग प्रशस्ति ये एग्जैक्टली कहाँ पर लोकेटेड है, तो इलाहाबाद में है, जिससे हमें पता चलता है समुद्रगुप्त के बारे में। इसमें जो है समुद्रगुप्त की जो विजय थी, जो इन्होंने विक्ट्रीज की थी, उसके बारे में पूरा गिवन है। और ये जो प्रशस्ति है इसमें समुद्रगुप्त के कुछ प्रशासनिक पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं। ये कौन-कौन से हैं? एक है आपके संधि विग्रहिक, एक है आपके खाटक पाकिक, इसके अलावा कुमारमात्य और महादंडनायक। ये वो पदाधिकारी हैं जो समुद्रगुप्त के एडमिनिस्ट्रेशन में काम करते थे, उनके जो पूरा उनका शासन था उस ड्यूरेशन में। अशोक निर्मित ये जो स्तंभ है, अशोक स्तंभ, ये मेनली था कहाँ पर? कौशाम्बी में था, लेकिन अकबर इसको जो थे वो इलाहाबाद में लेके आए थे और उन्होंने इलाहाबाद में इसको स्थापित कराया था। इस स्तंभ पर जहांगीर के आदेश और बीरबल का भी उल्लेख मिलता है अशोक स्तंभ अभिलेख पर। इसके बाद आगे बात करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। ये 375 से 415 ईस्वी तक रहे, इन्होंने इस ड्यूरेशन में रूल किया। इनकी एक और नाम है देवगुप्त। इसका प्रमाण कहाँ से मिलता है? सांची और वाकाटक अभिलेख जो है वहाँ से पता चलता है कि भैया इनका एक और नाम था देवगुप्त। दूसरे इनके नाम और भी हैं, एक देवराज है, देवऋषि भी इनको बोला जाता है। मेहरौली का जो लेख है उस पे चंद्र यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय, इन्होंने विष्णुपद पर्वत पर विष्णु ध्वज की स्थापना कराई थी। ये मेहरौली लेख से हमें पता चलता है। आगे बात करते हैं कि दिल्ली में जो मेहरौली नामक स्थान है वहाँ से मेहरौली लौह स्तंभ लेख प्राप्त हुआ है, जो वर्तमान में कुतुब मीनार के पास में लोकेटेड है और इसमें चंद्र नामक किसी राजा का वर्णन किया गया, उसकी उपलब्धियों का वर्णन किया गया और यहाँ पर उसको कंसिडर किया गया है चंद्रगुप्त द्वितीय से, ठीक है, जिसका समीकरण जो है गुप्तवंशीय शासक चंद्रगुप्त द्वितीय से किया जाता है और इसमें जो है इनको शक विजेता कहा गया है। क्या बोला गया है? शक विजेता। क्यों इनको शक विजेता कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने शकों को हराया था। इसने पश्चिम भारत के जो अंतिम शक राजा रुद्र सिंह तृतीय थे उनको डिफीट किया था, उनको परास्त किया था और पश्चिमी भारत में शक सत्ता का उन्मूलन इन्होंने किया था। उपाधि की बात करें, जब इन्होंने जो शक थे उनको हराया था तो इनको एक उपाधि इन्होंने धारण करी शकारी, यानी कि शकों को हराने के कारण, ठीक है, जो ये उपाधि इन्होंने हासिल की और इसी उपलक्ष्य में इन्होंने चांदी के सिक्के भी चलाए थे। चांदी के सिक्कों की अगर हम बात कर रहे हैं तो इनको गुप्त काल में एक नाम दिया गया जिसको हम जानते हैं रूपक, रुपयक, ठीक है, रुपयक नाम जो था या फिर रूपक नाम जो था, ये नाम दिया गया चांदी के सिक्कों को जिनको गुप्त काल में चलाया गया था। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के कुशल शासन की प्रशंसा चीनी यात्री जो फाहियान था इसने भी की थी। इसके बाद बड़ा इंपॉर्टेंट टेबल अब आप देखने वाले हो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार के जो नवरत्न थे इसमें एक है आपके कालिदास, बड़े इंपॉर्टेंट है, ये उनके दरबार के कवि थे, इनको महाकवि के नाम से भी हम जानते हैं, महाकवि कालिदास, ठीक है। तो कालिदास किसके दरबार में विद्वान थे? तो ये थे आपके चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। इसके बाद अगले शासक की बात करें, ये है आपके धन्वंतरी जो कि एक चिकित्सक थे। वराह मिहिर की बात करें तो वराह मिहिर ये खगोल विज्ञानी थे। अमर सिंह की बात करें ये कोशकार थे। शंकु की बात करें वास्तुकार थे। शपड़क की बात करें तो ये रत्न फलित ज्योतिषी थे। इसके अलावा वररुचि ये व्याकरण यज्ञ थे, मतलब ये ग्रामेरियन थे, ठीक है। इसके अलावा वेताल भट्ट की बात करें तो ये मैजिशियन थे। घट करपर की बात करें तो महान कूटनीतिज्ञ थे। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं हिस्ट्री इन न्यूज़। ये तो हमने अभी जो देखा तीन राजाओं के बारे में गुप्त काल के, काफ़ी कुछ यहाँ पर आपको जानने समझने को मिला होगा। अब हम बात करते हैं हिस्ट्री इन न्यूज़, यानी कि करंट अफेयर में कौन सी हिस्टोरिकल पर्सनैलिटी या फिर कौन सा हिस्ट्री का इवेंट रहा है जो एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं महामना पंडित मदन मोहन मालवीय की। सो ये क्यों न्यूज़ में रहे? क्योंकि एक सौ बासठवीं इनकी जो जयंती थी उसको मनाया गया 25 दिसंबर 2023 को। ये एक महान विद्वान तो थे ही, इसके अलावा ये पॉलिटिशियन भी थे और शिक्षा सुधारक भी थे। जब इनकी जयंती हुई तो नरेंद्र मोदी ने इन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की और उसी दौरान इनकी जो संकलित रचनाएँ हैं उसके 11 खंडों की जो पहली श्रृंखला थी उसका विमोचन भी नरेंद्र मोदी ने किया था। इनका जन्म कब हुआ? तो 1861 में हुआ, इलाहाबाद में 25 दिसंबर को। शिक्षा की बात करें तो जो इनकी प्रारंभिक शिक्षा थी वो, वो कहाँ पर हुई आपकी? पाठशाला में, या फिर हम कहें तो पाठशाला प्रणाली के तहत इन्होंने पूरी की। संस्कृत में ये एकदम पारंगत थे। उपलब्धियों की बात करें तो इनको महामना की उपाधि किसने दी? महात्मा गांधी ने। वहीं कर्मयोगी का दर्जा डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने दिया। भारत रत्न की बात करें तो इनको मरणोपरांत इससे पुरस्कृत करा गया, सम्मानित करा गया 2015 में। ये सारी चीज़ें आपको एज इट इज़ याद रखना बेहद ज़रूरी है, इनके बारे में आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। जातिगत विभेद का विरोध ये करते थे और ये बोलते थे कि देश जो है उसको हमें जातिगत बेड़ियों से मुक्त करना है, हमें ये जात पात ख़त्म करना है, वो ये चाहते थे। उन्होंने दलितों के मंदिर में प्रवेश निषेध की जो बुराई थी उसके खिलाफ देश भर में इन्होंने आंदोलन भी चलाया था। मजदूर कल्याण की बात करें तो गिरमिटिया मजदूरी प्रथा को समाप्त करने में इनकी अहम भूमिका रही थी। जब हम बात करते हैं गिरमिटिया मजदूरी प्रथा की तो इसका मतलब उन मजदूरों से है जो कि आपके अफ्रीका में या फिर दूसरी जगह, ठीक है, जैसे वेस्ट इंडीज़ हो गया, अफ्रीका हो गया, साउथ ईस्ट एशिया हो गया, यहाँ पर जाते थे ब्रिटिश कॉलोनीज़ में और वहाँ पर वो लोग चाय के बागानों में काम करते थे। कपास हो गया या फिर चाय के बगान हो गए या फिर चीनी हो गई, उन सब में ये इन्वॉल्व रहते थे। इन्हीं को गिरमिटिया मजदूर कहा जाता था। सो इनके उत्थान के लिए इस चीज़ को, इस प्रथा को ख़त्म करने के लिए इन्होंने काफ़ी प्रयास किए थे। आगे बात करते हैं संगठन की स्थापना। इन्होंने एक संगठन है हिंदू महासभा, इसका गठन किया 1905 में। ये इन्होंने करा गंगा पर बाँध बनाए जाने के विरोध में। हिंदू महासभा की स्थापना में इन्होंने मदद करी। इसके अलावा अगर शैक्षिक योगदान की बात करें तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय इसमें इन्होंने सहयोग किया इसको बनवाने में। 1916 में उद्देश्य था भारतीयों के बीच में आधुनिक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए। 1919 से लेकर 1938 तक ये बीएचयू के जो है कुलपति भी रहे थे। एक पुस्तकालय की उन्होंने स्थापना की जिसका नाम था भारती भवन पुस्तकालय, जो कि इलाहाबाद में लोकेटेड है। इसमें इनके एक फ्रेंड थे जिनका नाम था लाल ब्रजमोहन भल्ला, उन्होंने इन्हें सपोर्ट किया और 1889 में इनने उस पुस्तकालय की स्थापना की थी। आगे बात करते हैं राष्ट्रीय आंदोलन में इनका योगदान क्या रहा था। तो इसकी शुरुआत वर्ष 1886 में कोलकाता में जब कांग्रेस का सेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। वहाँ पर इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और वहीं से इनका राजनीतिक जो कार्य था वो स्टार्ट हो गया, इनकी भागीदारी राष्ट्रीय आंदोलन में स्टार्ट हो गई। इसके बाद जो था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीन अलग अलग अधिवेशन थे जिसकी इन्होंने अध्यक्षता करी थी। 1909 का था, 1918 और 1932, ये तीन कांग्रेस सेशंस थे जिसकी इन्होंने अध्यक्षता की थी। लखनऊ समझौता जो मुस्लिम लीग के और कांग्रेस के बीच में हुआ था, उस समझौते में जो था इन्होंने उसका विरोध किया था, ठीक है। और उस समझौते में क्या था कि मुसलमानों को अलग जो आपका निर्वाचन मंडल था उसकी व्यवस्था उसके अंदर थी, तो इस चीज़ का इन्होंने विरोध किया था। पत्र पत्रिकाओं की बात करें, अभ्युदय 1907 में ये पत्रिका स्टार्ट करी गई, बाद में इसको जो है दैनिक समाचार पत्र में तब्दील कर दिया गया। हिंदी साप्ताहिक समाचार पत्र था ये अभ्युदय। कब स्टार्ट करा गया था? 1907 में। मर्यादा की बात करें 1910 में स्टार्ट हुआ था और ये एक हिंदी मासिक पत्रिका थी। लीडर की बात करें 1909 में, और ये एक इंग्लिश न्यूज़पेपर था जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित होता था। हिंदुस्तान और इंडियन यूनियन, ये दो ऐसे न्यूज़पेपर थे जिनका इन्होंने संपादन किया था और कई साल तक हिंदुस्तान टाइम्स के निदेशक मंडल के अध्यक्ष भी ये रहे थे। सो यहीं पर हमारा इंडियन हिस्ट्री वाला पोर्शन खत्म होता है। अब हम बात करेंगे पॉलिटी के बारे में, यानी कि भारतीय राजव्यवस्था के बारे में। बेहद इंपॉर्टेंट है लोकपाल, क्यों? क्योंकि लोकपाल काफ़ी कुछ लाइमलाइट में रहा, न्यूज़ में रहा था। सो लोकपाल की स्थापना कब हुई, कौन से अधिनियम के थ्रू हुई? तो लोकायुक्त अधिनियम 2013, इसके थ्रू लोकपाल की स्थापना की गई। इसको जो है सार्वजनिक पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जाँच करने के लिए गठित किया गया था। संरचना की बात करें कि कंपोजिशन क्या है, कौन-कौन इसके अंदर होता है, तो एक तो इसमें अध्यक्ष होते हैं, इसके अलावा अधिकतम 8 इसके अंदर मेंबर्स हो सकते हैं, जिसमें से 50% न्यायिक सदस्य होंगे। इसमें 50% सदस्य एससी, एसटी, ओबीसी, अल्पसंख्यक और महिला वर्ग के होने चाहिए। सदस्यों के अगर हम कार्यकाल की बात करें तो 5 वर्ष से लेकर 70 वर्ष तक का इनका कार्यकाल रहता है, मतलब सॉरी 70 वर्ष की आयु तक ये बने रह सकते हैं सदस्य, या तो पाँच साल की पूरी अवधि पूरी करेंगे। अब सपोज कर लो कोई एक ऐसा मेंबर बना इसकी एज ही 69 है, लेकिन 70 पे उसको रिटायर करना ही है, तो उसका टेन्योर मैक्सिमम कितना है, एक साल का ही रह सकता है, ठीक है। सो ये चीज़ है। तो पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु। लोकपाल और इसके सदस्यों का वेतन जो होता है भारत की संचित निधि से दिया जाता है। This is also very important. इसके बाद नियुक्ति की बात करें तो राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली पाँच सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर जो है राष्ट्रपति इसको अपॉइंट करते हैं लोकपाल को। लोकपाल अंतर्राष्ट्रीय संबंधों, बाह्य एवं आंतरिक सुरक्षा, इसके अलावा सार्वजनिक व्यवस्था, परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष से संबंधित मामलों में प्रधानमंत्री के खिलाफ अगर कोई आरोप है तो उसकी जांच नहीं कर सकता। This is very very important point, ठीक है। ज़रूर याद रखें कि लोकपाल जो है अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो गए, अगर उसके मसलों पर प्रधानमंत्री पर कोई आरोप लगे हैं भ्रष्टाचार के तो उसकी ये जांच नहीं कर सकता, ना ही बाहर और आंतरिक सुरक्षा के किसी मुद्दे पर। इसके अलावा सार्वजनिक व्यवस्था हो गई, परमाणु ऊर्जा हो गई या फिर अंतरिक्ष से रिलेटेड कोई ऐसा मैटर हो गया जिसमें प्रधानमंत्री पर आरोप हैं तो लोकपाल उसकी जाँच नहीं कर सकता, ठीक है। चलो आगे देखते हैं इसमें। सो, यहाँ पर बात करें लोकपाल की तो इसको सीबीआई सहित किसी भी जांच एजेंसी की अधीक्षण यानी कि उसका सुपरविजन और उसको डायरेक्शन देने की पूरी शक्ति दी गई है। लोकपाल चयन समिति जिसकी अभी हमने बात करी थी कि जिसकी अनुशंसा पर ही राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं किसी लोकपाल को, तो इसमें टोटल पाँच मेंबर्स होते हैं। अध्यक्ष के रूप में प्रधानमंत्री होते हैं। दूसरे सदस्यों की बात करें तो लोकसभा स्पीकर हो गए, लोकसभा में विपक्ष के नेता वो इसके अंदर शामिल होते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित शीर्ष न्यायालय से कोई और न्यायाधीश, इसके अलावा राष्ट्रपति द्वारा नामित व अन्य सदस्यों द्वारा चुने गए जो प्रख्यात न्यायविद हैं वो इसके अंदर शामिल होते हैं, जो चयन समिति होती है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जो कि आपका मौलिक अधिकार यानी कि fundamental rights, which is very very important. तो यहाँ पर मेनली हम आर्टिकल्स देखने वाले हैं। आर्टिकल 12 की बात करें तो इसमें मौलिक अधिकार की डेफिनेशन दे रखी गई है आर्टिकल 12 में। आर्टिकल 13 की बात करें तो जो फंडामेंटल राइट्स हैं उससे असंगत या कम करने वाली जो विधियां हैं वो शून्य होंगी, यानी कि कोई भी ऐसा कानून अगर सरकार लेके आती है जिससे फंडामेंटल राइट्स इम्पैक्ट हो रहे हैं, उस पर इफेक्ट पड़ रहा है, वो उसको कम किया जा रहा है, अगर ऐसा कोई कानून है तो आर्टिकल 13 कहता है कि उस पर्टिकुलर कानून को एकदम नल एंड वॉइड माना जाएगा, उसको शून्य माना जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है जो कि हमारा समानता का अधिकार यानी कि राइट टू इक्वलिटी के अंतर्गत आता है, आर्टिकल 14। तो ये कहता है कि कानून के समक्ष समानता यानी कि सारे के सारे लोग कानून के समक्ष समान हैं। आर्टिकल 15 की बात करें तो धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध किया गया है आर्टिकल 15 में। आर्टिकल 16 क्या कहता है?
आर्टिकल 16 कहता है कि सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता मिलेगी, यानी कि हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी आर्टिकल 16 के अंतर्गत। आर्टिकल 17 की बात करें तो अस्पृश्यता का अंत, यानी कि अनटचेबिलिटी आर्टिकल 17 के अंतर्गत जो है अनटचेबिलिटी या अस्पृश्यता का अंत जो है उसका प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 18 की बात करें तो उपाधियों का, यानी कि किसी ने दीवान या फिर राय साहब, इस तरीके की जो उपाधियां हैं इनका उन्मूलन ये आर्टिकल 18 के अंतर्गत शामिल है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल 19। इसमें बोलने की स्वतंत्रता से संबंधित कुछ अधिकारों का संरक्षण यहाँ पर दिया गया है आर्टिकल 19 में। इसके बाद इसी में अगर हम बात करें आर्टिकल 19 एक ए में, तो इसमें भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट बात करें आर्टिकल 19 एक बी में, तो इसमें सभा करने की स्वतंत्रता दे रखी है। 19 एक सी की बात करें तो संघ बनाने की स्वतंत्रता है। 19 एक डी में आंदोलन की स्वतंत्रता है। 19 एक ई में निवास और निपटान की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 एक एफ की बात करें तो इसमें संपत्ति अर्जित करने, धारण करने और निपटान करने का अधिकार, इसको निरस्त किया जा चुका है। अब ये चीज़ यहाँ पर नहीं है, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स से इसको हटा दिया गया है, तो ये इसको आप याद रखिएगा, ये कैंसिल है। इसके अलावा आर्टिकल 19 एक जी की बात करें तो इसमें कोई भी पेशा अपनाने, कोई भी व्यापार करने और व्यवसाय करने की स्वतंत्रता का वर्णन है। इसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है वो है आपका आर्टिकल 20, जिसमें अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण के बारे में दिया गया है, उसके बारे में प्रावधान किए गए हैं आर्टिकल 20 में। आर्टिकल 21 ये लाइफ की जो लाइफ है और इंडिविजुअल जो फ्रीडम है उसके बारे में है, तो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का संरक्षण ये करता है आपका आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 ए की बात करें तो इसमें शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया है। कौन से अधिनियम के थ्रू बनाया गया है कमेंट सेक्शन में चाहूँगा आप लोग ज़रूर बताएं। आर्टिकल 22 की बात करें तो कुछ मामलों में गिरफ्तारी और हिरासत से संरक्षण ये आर्टिकल 22 के अंदर गिवन है। इसके बाद शोषण के विरुद्ध अधिकारों की बात करें तो अनुच्छेद 23 यानी कि मानव तस्करी और जबरन श्रम का जो निषेध है वो इसके अंदर किया गया है आर्टिकल 23 में। जबकि आर्टिकल 24 की बात करें तो इसमें कारखानों आदि में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाया गया है। ठीक है, सो नेक्स्ट जो हमारा पीडीएफ आएगा यानी कि जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसके अंदर हम लोग आगे बात करेंगे और दूसरे फंडामेंटल राइट्स हैं उसके बारे में। तो पॉलिटी वाला सेशन अब खत्म होता है। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर्स की। देखो अभी जितना कुछ आपने पढ़ा, आपने ज्योग्राफी देख लिया, आपने हिस्ट्री देख लिया, आपने पॉलिटी देख लिया, डेली बेसिस पर ऐसा ही आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। और ये सब कुछ समझ रहे हैं, ये सब कुछ आपको जस्ट 499 में प्रोवाइड किया जा रहा है। आपको 25 MCQs मिलेंगे, आपको डेली बेसिस पर ये पीडीएफ मिलेगा।
इस पर बेस्ड वीडियोस भी मिलेंगे। सो आइए शुरू करते हैं, बात करते हैं सबसे पहले चुनावी बॉन्ड योजना की, जिसको असंवैधानिक घोषित करा सर्वोच्च न्यायालय ने। सो क्या कुछ यहाँ पर एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है? सबसे पहले ये डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ने कब दिया? तो 15 फरवरी 2024 को। जितने भी जज उसमें अंदर बैठे थे, पाँच जजेस बैठे थे, सबने एक राय से बोला कि भैया ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसको एकदम कैंसिल करा जाए। ठीक है, तो पाँच जजों वाली पीठ थी, सर्वसम्मति से ये निर्णय लिया गया। रद्द करने का कारण क्या था कि योजना के माध्यम से गुमनाम रहते हुए चुनावी चंदा दिया जा सकता था, यानी कि लोगों का जो अधिकार है किसी भी चीज़ को जानने का, उस अधिकार को यहाँ पर छीना गया था। इस योजना से कौन-कौन से कानून हैं जिसका उल्लंघन हो रहा था? एक है आपका आर्टिकल उन्नीस एक ए, जिसको अभी हमने देखा था, जिसमें सूचना के अधिकार का उल्लंघन गिवन है। ठीक है, तो ये अधिकार जो है लोगों का इसमें हैम्पर हो रहा था, इस पर प्रभाव पड़ रहा था। इसके अलावा योजना को अगर हम रद्द करने के साथ किन अधिनियमों में संशोधन किए गए, क्योंकि जब ये योजना बनाई गई थी तब कुछ आर्टिकल्स थे, सॉरी कुछ एक्ट्स थे जिनको लाया गया, जिसके अंदर चेंजेस किए गए थे। इसमें दो एक्ट थे, एक है आपका आयकर अधिनियम 1961 और दूसरा है आपका जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। ये particular year as it is याद रखिएगा। कई बार आप देखोगे एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जाता है कि ये पर्टिकुलर एक्ट जो है वो कौन से साल का है, तो आयकर अधिनियम 1961 का है, और जब हम जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की बात करेंगे तो उन्नीस सौ इक्यावन का है। अच्छा, आगे बात करते हैं चुनावी बॉन्ड योजना के बारे में। अभी तो हमने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बारे में देखा था। तो चुनावी बॉन्ड योजना इसको कब पेश किया गया? 2017 में। ठीक है, एक वित्त विधेयक के रूप में पेश किया गया। अच्छा, कमेंट सेक्शन में ये बताना, कोई भी वित्त विधेयक होता है क्या उसे लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पेश किया जाता है या फिर सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में? ये कमेंट सेक्शन में चाहूँगा आप लोग बताएँ। कौन से वर्ष में इसको लागू किया गया? 2018 में इस योजना को लागू किया गया। कौन से राजनीतिक दल हैं जो इस योजना के लाभकर्ता बन सकते हैं? तो वो सारे, वो सारी पार्टीज जो कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के तहत जो है रजिस्टर्ड है, वो सब इसका फायदा उठा सकते थे। और ऐसे राजनीतिक दल जिन्होंने आम चुनाव में लोकसभा या फिर विधानसभा में डाले गए टोटल वोट्स में से कम से कम एक प्रतिशत वोट हासिल किए हों। जारी करने की ये जो चुनावी बॉन्ड थे, इसको जारी करने की अथॉरिटी भारतीय स्टेट बैंक की थी, और वो जो है आपका एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़ रुपए तक के बॉन्ड को जारी कर सकता था। चलिए आगे देखते हैं। सो, जारी करने वाली बात तो आ गई। अब जो है कौन इसे खरीद सकता था? तो केवल भारतीय नागरिक या फिर भारत में स्थापित संस्थाओं के द्वारा ही इसको परचेस किया जा सकता था चुनावी बॉन्ड को। वैधता की बात करें तो 15 दिनों के लिए वैलिड होता था। कोई भी चुनावी बॉन्ड जारी किए जाने की तारीख से 15 दिनों के लिए ही वैध थे, यानी कि उसके बाद जो है उसको एनकैश नहीं कराया जा सकता था।
इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें कि चुनावी बॉन्ड डिजिटल या फिर चेक के माध्यम से खरीदे जा सकते थे, परंतु उनका नकदीकरण केवल राजनीतिक दल के अधिकृत यानी कि ऑथराइज बैंक अकाउंट के माध्यम से ही किया जा सकता था। इसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है आपका सार्वजनिक संपत्ति की क्षति की रोकथाम कानून की समीक्षा। अब हाल ही में भारत का जो बाईसवां विधि आयोग था उसने सार्वजनिक संपत्ति की क्षति की रोकथाम पर कानून का पुनरावलोकन इस शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी करी, जिसकी संख्या कितनी थी? दो सौ चौरासी। इसको भारत सरकार को सौंपा गया। रिपोर्ट किसके आधार पर, मतलब किसके आदेश पर तैयार की गई थी? तो आयोग ने खुद से सुओमोटो लिया, यानी कि स्वतः संज्ञान संज्ञान लिया और इस रिपोर्ट को तैयार किया। रिपोर्ट में क्या-क्या सिफारिशें की गई? इसमें बोला गया कि सार्वजनिक संपत्ति क्षति निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी इसमें संशोधन किया जाए। दूसरा, इसके अंदर बोला गया सार्वजनिक संपत्ति के लंबे समय तक जानबूझकर अव-, अवरोध के मुद्दे से निपटने के लिए एक अलग कानून बनाया जाए और या फिर जो है दंड और आपराधिक संहिताओं में आवश्यक संशोधन किए जाएं। अच्छा, ये सब तो बात हो गई जो संशोधन की मांग करी गई या जो कुछ भी था, लेकिन एग्जैक्टली सार्वजनिक संपत्ति है क्या? तो सार्वजनिक संपत्ति के अंतर्गत ऐसे भवन और संपत्ति आती है जिसका उपयोग जल, प्रकाश, शक्ति या फिर ऊर्जा उत्पादन या वितरण में किया जाता है। तेल प्रतिष्ठान, सीवेज, खान या कारखाना या फिर कोई लोक परिवहन या दूरसंचार साधन भी सार्वजनिक संपत्ति में शामिल किए जाते हैं। यानी कि जो आम जन के लिए कोई फैसिलिटी जो है उसको अवेल करवाया गया है इस तरीके की और लोग उसका यूज़ कर रहे हैं, वो सब सार्वजनिक संपत्ति के अंतर्गत आता है। सजा का प्रावधान, अगर कोई व्यक्ति सार्वजनिक संपत्ति को जानबूझकर नुकसान पहुंचाता है तो ऐसी स्थिति में उसे पाँच साल तक की कैद और जुर्माना अथवा दोनों, ये इसके अंदर सजा का प्रावधान किया गया है। दूसरा पनिशमेंट क्या हो सकता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी सार्वजनिक संपत्ति को जलाता है या फिर विस्फोटक पदार्थ का इस्तेमाल करके उसको हानि पहुंचाता है तो ऐसी कंडीशन में 10 साल तक की सजा और जुर्माने से दंडित करने का प्रावधान किया गया। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं भारत के 22वें विधि आयोग की। तो सबसे पहली बात, इसको स्थापित कब करा गया, कौन से साल में? तो 2020 में स्टैब्लिश करा गया भारत का 22वां विधि आयोग। इसकी अध्यक्षता किसने करी, किसकी अध्यक्षता में इसको स्थापित किया गया? सो न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी, जो कि उच्च न्यायालय में सेवारत मुख्य न्यायाधीश थे, ऋतुराज अवस्थी, इनकी अध्यक्षता में इसको स्थापित किया गया। भारत का जो पहला विधि आयोग था, इसके बारे में अगर हम देखें तो पहला विधि आयोग कब और किसकी अध्यक्षता में बनाया गया? तो ये बना आपका 1834 में, 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में, चार्टर अधिनियम 1833 के तहत। स्वतंत्र भारत का जो पहला विधि आयोग बना वो कब बना? तो वो बना 1955 में श्री एम सी सीतलवाड़ की अध्यक्षता में। ठीक है, चलो इसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रायसीना डायलॉग के बारे में, which is very important. So ये जो है आपका भू राजनीतिक और भू अर्थशास्त्र पर वार्षिक रूप से आयोजित किया जाने वाला भारत का एक प्रमुख सम्मेलन है। नई दिल्ली में इसको आयोजित किया जाता है और आयोजनकर्ता में ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, जो कि नई दिल्ली बेस्ड है, और विदेश मंत्रालय, ये दोनों मिलकर जो है इसको पूरा संचालित करते हैं, इसका आयोजन करते हैं। अच्छा, यहाँ पर नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये है आपकी संस्करण और उद्घाटनकर्ता। तो नवा संस्करण रहा था इसका और नरेंद्र मोदी ने इसको उद्घाटित किया था। मुख्य अतिथि की बात करें तो किरियाकोस मित्सोटाकिस, ये ग्रीस के प्रधानमंत्री थे, ये इसके अंदर एज अ चीफ गेस्ट शामिल हुए। थीम की बात करें, चतुरंगा, संघर्ष, प्रतियोगिता, सहयोग, सृजन, यानी कि चतुरंगा, कंफ्लिक्ट, कॉन्टेस्ट, कोऑपरेट, क्रिएट, ये इसकी थीम रही थी, which is very important. Next बात करते हैं आदि महोत्सव 2024 की। तो कब, कहां और किसने इसका उद्घाटन किया? तो 10 फरवरी 2024 को मेजर ध्यानचंद स्टेडियम नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया और जो हमारी राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने इसका उद्घाटन किया। आयोजनकर्ता की बात करें तो ट्राइफेड, इसके द्वारा इसको आयोजित किया जाता है प्रतिवर्ष। और इसी अवसर पर अनुसूचित जनजातियों के लिए वेंचर कैपिटल फंड इसको भी लॉन्च किया गया, वेंचर कैपिटल फंड यानी कि वीसीएफ, ठीक है। तो ये जो अनुसूचित जातियों के लिए वेंचर कैपिटल फंड है, इसके बारे में देखें तो ये जो फंड है ये एक सेबी पंजीकृत वेंचर कैपिटल पहल है जिसका प्रबंधन भारत सरकार के उपक्रम आईएफसीआई लिमिटेड की एक सहायक कंपनी है आईएफसीआई वेंचर, इसके द्वारा किया जाता है। सो वेंचर कैपिटल फंड योजना, इसमें निवेशक कौन-कौन है? तो इसमें एक है आपका जनजातीय कार्य मंत्रालय और दूसरा है ट्राइफेड यानी कि tribal cooperative marketing development federation of India. ये जो योजना है, इस योजना में अनुसूचित जनजातियों के लिए विनिर्माण यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर, सेवाओं यानी कि सर्विसेज और उससे रिलेटेड जो दूसरे क्षेत्र के काम हैं उसमें काम करने वाली जो कंपनियां हैं इनको 10 लाख से लेके 5 करोड़ रुपए तक की वित्तीय सहायता प्रदान करने की आ, का प्रावधान इसके अंदर किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट और आखिरी सेक्शन जो है हमारा संगठन चर्चा में, पहला है इसमें ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन यानी कि ओआरएफ, जिसको अभी हमने देखा था कि रायसीना डायलॉग को उसमें कंडक्ट करवाने में ये हेल्प करता है। सो इसको स्थापित करा गया था 1990 में। लक्ष्य इसका क्या है कि नीति निर्माण में सहायक या फिर सहायता और प्रभाव डालना और नीति विकल्प विकसित करना, प्रभावी नीति कार्यान्वयन के लिए अनुकूल माहौल बनाना, सुसंगत, तर्कसंगत और सुसंगत नीति निर्माण को सक्षम बनाने के लिए भारत की जो लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं उनको मजबूत करना। बेसिकली आपको यहाँ पर इसका स्थापना वर्ष याद रखना है जो कि 1990 का है। इसके बाद ट्राइफेड की बात करें या फिर जनजातीय सहकारी विपणन विकास महासंघ की, तो ये कौन से मंत्रालय के अधीन काम करता है? तो जनजातीय मंत्रालयों के अधीन ये काम करता है। कौन से वर्ष में इसको स्थापित करा गया था? उन्नीस सौ सत्तासी में। और कौन से अधिनियम के थ्रू? तो बहुराष्ट्रीय बहुराज्य सहकारी समिति अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी, जो कि अब चेंज होके बहुराज्य सहकारी समिति अधिनियम 2002 हो गया है। प्रधान कार्यालय की बात करें, मतलब इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है, तो नई दिल्ली में है। उद्देश्य है आदिवासियों की क्षमता में वृद्धि करना, आदिवासी उत्पादों को बढ़ावा देना और उनके उत्पादों के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करके उनके लिए एक स्थायी आधार पर उनकी आय में वृद्धि करना। ठीक है, इस उद्देश्य से इसको गठित करा गया था। सो, इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को अब यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप ये वाला सेशन आपको अच्छा लगा होगा। ये डे वन था जिसमें हमने ये सब कुछ पढ़ा। ऐसे ही पीडीएफ को डेली बेसिस पर पढ़ने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। ब्रह्मास्त्र बैच के हेल्प से आप बहुत सारी चीज़ें, मतलब तकरीबन आप समझिए कि 90 से 95% तक सब कुछ आपको एग्जामिनेशन में यहीं से मिल जाएगा। और इस बैच की जो फीस है, इन पीडीएफ की जो फीस है, that is just four ninety nine rupees. So thanks for watching, have a nice day, bye bye.